Hi everyone, we welcome you at Technical Analysis World, जहां पे हम देखेंगे एफएमसीजी से जुड़ी हुई एक अमेजिंग इन्फोग्राफी जो है फिन फिन मीडियम टीम ने बनाई हुई है, तो उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। चलिए सर शुरू करते हैं। सबसे पहले आज की जो इन्फोग्राफी है वो है advertising cost as percentage of sales, और उसके साथ हम हर स्टॉक्स का चार्ट भी देखेंगे, राइट। कहाँ पे एंट्री है, मुझे जो स्टॉक्स अच्छा लग रहा है इसमें से वो है एक ब्रिटानिया एंड दूसरा कौन सा है, चलिए वन बाय वन देखते जाएंगे। तो सबसे पहले इन्फोग्राफी देखेंगे और उसके साथ में हर स्क्रिप्ट का चार्ट भी ज़रूर देखेंगे। पर सबसे पहले जो हमें फॉर्मेलिटी करनी है वो है एफएमसीजी का टोटल जो मेन इंडेक्स है, मेन जो उसका चार्ट है एफएमसीजी का, वो क्या कहता है। तो चलिए दोस्तों मूव ऑन the chart. तो यहाँ पे निफ्टी एफएमसीजी का ये चार्ट हमें कहता है ये जो ये हाई था वो है double three five seven eight point ten. Last week ही ब्रेकआउट आ चुका है। यहाँ पे एक छोटा फॉलिंग ट्रेंड लाइन था जो टूट चुका है। तो ऑल ओवर यहाँ से देखें तो एफएमसीजी में ये लेवल से ब्रेकआउट है। आप परफेक्ट लेवल जो है वो मैं बता देता हूँ आपको, वो है three three five seven eight point ten, right. तो एफएमसीजी में अभी फ़िलहाल अच्छा लग रहा है। हो सकता है कि आने वाले दिनों में ये हाई भी छू दे, ऐसा अभी फ़िलहाल दिख रहा है। हर कोई सेक्टर की मैं बात करूं तो अभी फ़िलहाल सबसे अच्छा जो सेक्टर लग रहा है वो एफएमसीजी है। यहाँ से अगर मैं ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूँ भी मुझे लग रहा है, चलिए देखते हैं, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग बनने वाला है। यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन है, हो सकता है यहाँ तक भी आ सके, राइट। तो आने वाले दिनों में मार्केट चले ना चले, निफ्टी चले ना दौड़े, उसे देखने की ज़रूरत नहीं है। पर एफएमसीजी में लग रहा है कि थोड़ा पावर है, दम है। तो चलिए, तो एफएमसीजी का मैंने आपको बता दिया, यहाँ से इसका ब्रेकआउट आया हुआ है, यहाँ तक छू सकता है। और वो लेवल क्या है वो बता दूँ मैं, अप्रोक्सीमेटली है thirty five thousand seven hundred approximately ले लेते हैं, यानी यहाँ से और फिफ्टीन हंड्रेड पॉइंट्स की जगह फिलहाल दिख रही है। और मैं ऑलवेज कहता हूँ कि वहाँ तक पहुँचने के लिए we will need to revise the stop loss, यानी पहले हमारा स्टॉप लॉस ये लो था, अभी आने वाले वीक का जो कैंडल बनेगा उसका लो फिर हमारा नया स्टॉप लॉस बन जाएगा, right friends. So this is about the positive momentum in Nifty FMCG. फिर बात आती है, चलिए इन्फोग्राफी को भी पैरेलल अभी देखेंगे और हर स्क्रिप्ट का चार्ट भी ज़रूर देखेंगे। तो बजाज कंज्यूमर जो है वो है नंबर वन पे, वो नंबर वन पे यानी उसका जो सेल्स है उसका परसेंटेज की बात है, राइट। टोटल कॉस्टिंग ज़्यादा है ऐसा नहीं कह रहा हूँ, पर उसका जो हंड्रेड रुपीज़ अगर वो जो सेल्स होता है तो उसमें से ट्वेंटी रुपीज़ सिक्सटी पैसा उसका सेल्स में जाता है, उसमें जाता है एडवर्टाइजिंग कॉस्ट में, राइट। चलिए देखते हैं बजाज कंज्यूमर।
और सब वीकली चार्ट है। बजाज कंज्यूमर देखिए आने वाले वीक में मुझे अच्छा लग रहा है, कैसे चलिए दिखा देता हूँ मैं, क्योंकि एफएमसीजी चलेगा तो हर कोई स्टॉक चलेगा ऐसा ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे चैनल का ब्रेकआउट आना, ये बड़ा ग्रीन बार बनना, फिर उसके अंदर कंसोलिडेट होना, फिर वापस ये जो मेन बार था उसका हाई टूटना और रिएक्शन लेना, राइट। रिएक्शन में भी आपको एक बुलिश पैटर्न दिखेगी जिसमें डिमांड आई हुई है, लोअर शैडो लंबा है। तो आने वाले दिनों के लिए, आने वाले वीक के लिए बजाज कंज्यूमर आपको ये जो हाई है 284.70, चलिए मैं लिख लेता हूँ क्योंकि सब में तो बाय आने वाला है नहीं। 284.70 के ऊपर बजाज कंज्यूमर को आप ध्यान में रख सकते हो। स्टॉप लॉस की बात है तो वो रिएक्शन का ये लो रहेगा एंड it is 256। बाकी आपको पता है दोस्तों, every week you need to revise the stop loss with the low of previous candle, right. तो आने वाले दिनों में बजाज कंज्यूमर लग रहा है कि परफॉर्म हो सकता है, राइट। तो इस पे ज़रूर आपकी, आपका फोकस इस पे रहना चाहिए बजाज कंज्यूमर पे। फिर इमामी, इमामी का भी सेल्स के कंपैरेटिवली 17.70% वो एड में डालते हैं। देखते हैं यहाँ पे क्या सीन है। बजाज कंज्यूमर ज़रूर ध्यान में रखिएगा दोस्तों। इमामी है, अच्छा है, सब एफएमसीजी स्टॉक्स पता नहीं सडनली अच्छे हो चुके हैं। कुछ ऐसा कुछ खास ट्रेंड लाइन ड्रॉ नहीं हो रहा है, पर सिंपल ये हाई के ऊपर 495 के ऊपर इसको ध्यान में रख सकते हैं इमामी को। यहाँ तक हो सकता है 520 तक आ जाए, ऐसा अभी फिलहाल दिख रहा है। फिर हिंद यूनिलीवर 11.8%, हिंद यूनिलीवर में हमें एक चाहिए रिएक्शन, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक्शन ही एक्शन है, यानी आने वाले वीक में एक क्लोज नीचे आए तो और अच्छा है, पर अगर देखने जाएँ तो उसमें फुल अभी पावर में है अभी फ़िलहाल, राइट, पर कोई एंट्री अभी नहीं मिल रही है। फिर बात आती है मैरिको की। चलिए थोड़ा कलर चेंज करते हैं। मैरिको 9.9% के साथ चार्ट पे क्या है उसका पोजीशन। मैरिको ये पुराना निकाल देता हूँ। मैरिको में सिर्फ हैमर है, तो हैमर के हिसाब से तो थोड़ा बहुत अच्छा है, पर ठीक है, उतना कुछ खास नहीं है। फिर देखते हैं गोदरेज कंज्यूमर।
गोदरेज कंज्यूमर में अभी फ़िलहाल कुछ नहीं दिख रहा है, सिर्फ फॉल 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 है, उसे छोड़ देते हैं। फिर बात आती है गोदरेज कंज्यूमर का 7.5% है और डाबर का जो एडवर्टाइजिंग कॉस्ट है वो है, वो भी इक्वल है 7.5%। चलिए देखते हैं डाबर में क्या है। डाबर में एक सिंपल यहाँ पे एक चैनल है, ओके, और उसका ब्रेकआउट लेवल है 534.40, ध्यान रखिएगा। अच्छा, फिर बात आती है ज्योति की, ज्योति लैब्स 7.1%, उसमें लास्ट वीक में बड़ा रेड कैंडल है, कोई अभी तो फिलहाल मुझे तो स्ट्रेंथ नहीं दिख रही है। नेस्ले का कॉस्ट है 6.4% ओनली, ये पुरानी चीज़ निकाल देता हूँ। नेस्ले में अभी मुझे कुछ खास नहीं दिख रहा है दोस्तों, आपको दिखे तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। फिर बात आती है ब्रिटानिया, एक स्ट्रॉन्ग स्टॉक है 4.2%, चलिए देखते हैं। वैसे बजाज कंज्यूमर बेस्ड है पर ब्रिटानिया भी कुछ कम नहीं है। ब्रिटानिया में यहाँ से एक चैनल ड्रॉ करते हैं, ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं। हो सकता है ये वाला जो लेवल है, लेवल देख लेते हैं 3514.80, 3514.80, अगर वो ब्रेक होता है तो इसमें मूवमेंट ऊपर की तरफ आ सकती है। ITC spends only 3.6% और हेडसन है लास्ट में, चलिए देखते हैं आईटीसी। आईटीसी में कोई मौका मिला नहीं है अभी फ़िलहाल, इनसाइड बार में है, आप देख सकते हैं इनसाइड बार में भी नहीं है, पर कुछ अभी एंट्री नहीं मिल रही है। आने वाले वीक में एक अगर थोड़ा रिएक्शन ले लेता है ऐसे, तो फिर हम उसके बाद के वीक में जा सकते हैं, राइट। हमें एक क्लोज ऐसे नीचे चाहिए, राइट। फिर हम ये हाई के ऊपर या ये रेड हाई के, रेड के हाई के ऊपर एंटर हो सकते हैं, पर फिलहाल ये स्टॉक मजबूत अभी दिख रहा है। हेडसन देख लेते हैं, सिर्फ 2%। हेडसन अच्छा है, सिमेट्रिकल ट्रायंगल जैसा दिख रहा है, आपके सामने लाइव दिख रहा हूँ, पहले से देख के नहीं रखा है दोस्तों, उतना आप भरोसा तो करेंगे ही मुझ पे।
एक छोटा कंसोलिडेशन जैसा था जिसमें से बाहर निकला है, राइट। ये वाला जो हाई है 803.95, उसके ऊपर जाएं तो हैटसन नेक्स्ट वीक में परफॉर्म कर सकता है। तो total all FMCG stocks, वैसे ज़्यादातर स्टॉक अच्छे हैं, मुझे जो अच्छा लगा बजाज कंज्यूमर, बाकी जो सब स्टॉक्स है ब्रिटानिया है, और बाकी सब स्टॉक्स आप वीडियो में ऑलरेडी देख चुके हैं और वापस वीडियो देख सकते हैं। तो आज की ये इन्फोग्राफी आपके नाम और सभी को शुक्रिया दोस्तों। ये वीडियो को जितना हो सके लोगों के साथ शेयर करें, लोगों को भी थोड़ा कुछ नया जानने को मिले। और फिन मीडियम टीम का वापस I would like to express my gratitude towards Fin Medium team again and again. Right friends, आज इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, follow the stop loss.